कनिष्ठ सहायक के मित्रों, तो जैसा कि आप देख रहे हो अमर उजाला की एक खबर है आज की, और आप में से कईयों ने इसे देख भी लिया होगा। इसमें हेडिंग है कि भर्ती घपले से नहीं उबर पा रहा आयोग, यानी जो देरी हो रही है चीज़ों की वो क्यों हो रही है देख लेते हैं। सबसे पहले तो मर्तुलिया जी ने क्या बोला है, पूर्व की परीक्षा नियंत्रक ज़्यादा समय नहीं दे पा रही थी, अब नए परीक्षा नियंत्रक आ गए हैं। हम सप्ताह भर में दो परीक्षाओं का रिजल्ट के साथ ही भर्ती परीक्षाओं का कैलेंडर भी जारी करेंगे। आयोग अपना काम कर रहा है, तो ये बोल दिया है इन्होंने। और अब देखते हैं सप्ताह कैसे, कौन सा वाला सप्ताह है ये, है ना, सप्ताह भर बोला है तो, तो जब भी हम जाते हैं वैसे एक दो दिन, एक दो दिन ही बोला जाता है। और कल भी फ्राइडे है, ये सप्ताह का भी वैसे एंड हो रहा है क्योंकि सैटरडे संडे वैसे भी आयोग बंद ही रहता है, है ना। तो उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग भर्ती घपले के सदमे से पूरी तरह उभर नहीं पाया है। आयोग के नए अध्यक्ष जिस हिसाब से योजनाएं बना रहे हैं वह अधिकारियों कर्मचारियों की कमी की वजह से परवान नहीं चढ़ पा रही है। स्नातक स्तरीय परीक्षा के बाद सचिवालय रक्षक, वन दरोगा आदि परीक्षाओं में पेपर लीक होने के बाद जो अधीनस्थ आयोग है वह निशाने पर है। पूर्व के एक पेपर लीक मामले में आयोग के पूर्व अध्यक्ष सचिव सहित कई अधिकारी सलाखों के पीछे चले गए थे। इसके बाद अध्यक्ष एस राजू ने खुद इस्तीफा दे दिया और संतोष बड़ोनी को पद से हटाने के बाद निलंबित कर दिया गया था। ठीक है, तो कहने का मतलब है देखो यहाँ पर क्या बताया जा रहा है। अब आयोग अभी तक एलटी की परीक्षा के चयनितों का सत्यापन, रैंकर्स का रिजल्ट ही जारी कर पाया है। आयोग के सचिव एस एस रावत ने 31 जनवरी को एक पत्र जारी किया था जिसमें बताया कि पत्र मतलब वही संवाद जो है, फरवरी के दूसरे सप्ताह, अच्छा ये दूसरा वाला पत्र है, फरवरी के दूसरे सप्ताह तक रैंकर्स परीक्षा परिणाम के साथ ही वैयक्तिक सहायक परीक्षा के चयन की कार्रवाई की जाएगी। कनिष्ठ सहायक में टंकण की कमी को दूर करने के बाद, अब देखो कनिष्ठ सहायक का जो मैटर है वो कहाँ फंसा हुआ है पेज, जहाँ तक मुझे लग रहा है कनिष्ठ सहायक में टंकण परीक्षा की कमी को दूर, अब का, क्या कमी रहेगी इस परीक्षा में, है ना। मार्च के दूसरे सप्ताह तक अभिलेख अभिलेख सत्यापन की बात कही गई थी। ठीक है, तो ये अपने संवाद में कहा था आयोग ने, है ना। तो देखो टंकण परीक्षा में कमी की बात कही जा रही है और हमने सबसे पहले ये बता दिया था, जब हमने वहाँ बताया गया था उस समय बहुत सारे स्टूडेंट ने ये भी बोला कि तुम ऐसी अफवाह बता रहे हो भाई, कोई टंकण में दिक्कत नहीं है। अभी तो अमर उजाला ने भी छाप दिया है, टाइपिंग में कुछ ना कुछ इश्यू तो है ही जिसकी वजह से ये सॉल्व नहीं कर पा रहे उसको। जो टाइपिंग करवाई है देखो आयोग ने जिस संस्था से करवाई है तो उसका चयन आयोग ने ही किया है। ठीक है, तो ये पूरी तरह इसके लिए आयोग जिम्मेदार है, ना कि अभ्यर्थी। टंकण में कोई भी दिक्कत भी, जिनके पास भी पास होने का सर्टिफिकेट के साथ है वो सभी उसमें योग्य है, है ना। और इसका जल्दी से जल्दी निस्तारण करना चाहिए। अगर आयोग में थोड़ी भी शर्म बची हुई है तो अपना सप्ताह बोल रहे हैं, और कौन सा सप्ताह है वो ये नहीं मालूम।
तो कनिष्ठ सहायक के सभी चयनित एक बार फिर मांग रखते हैं कि हमें इस महीने के अंदर अंदर कम से कम, अभी तो हम यही बोलेंगे कि इस महीने के अंदर अंदर रिजल्ट ही दे दो, है ना। यह यह सप्ताह भी अब समझो चला ही गया है, इसमें भी ज़्यादा कुछ उम्मीद है नहीं अब। तो मार्च के एंड तक ही दे दो, चलो दो चार दिन जो बच रहे हैं महीने के, उसमें तुम रिजल्ट तो दे दो कुछ।